जय श्री रणेश्वर रामचंडी। बौद्ध कुलता जाति का आदिभूमि है। यहाँ कुलता जाति के लोग कब आए, कैसे आए, क्यों आए, कितने आए आदि शोध का विषय है। कुछ शोधकों का मानना है कि महाराज गंधमर्दन देव ने तेरहवीं सदी में इनको बौद्ध लाकर बसाया था। यह किंतु सत्य है कि बौद्ध जिला में तेरहवीं सदी से पहले कुलता जाति के लोग रहते थे, यह सिद्ध हो चुका है। तेरह सौ साठ साल में बौद्ध जिला में सात कुलता गांव था। इस सात गांव से 150 वर्ष के बाद उन्नीस बीस कुलता गांव हो गया। यहाँ रह रहे लोगों का आजीविका का माध्यम ज़्यादातर कृषि ही था। कुछ राजाओं के वहाँ भी काम करते थे। वहाँ कृषि भूमि का अभाव, जनसंख्या का दबाव, राजाओं के द्वारा विस्थापन आदि कारणों से इनका स्थानांतरण होने लगा। ये लोग ऐसे ही Odisha के चारों तरफ विस्तारित हो गए। तेरह सौ साठ साल के बाद यहाँ से स्थानांतरित होने का शोधकों का विश्वास है। डिस्ट्रिक्ट गजेटियर्स और सेटलमेंट रिपोर्ट्स आदि को अनुध्यान करने के बाद ऐसे ही बौद्ध से स्थानांतर होने का पता चलता है। अब उनका स्थानांतरित होने का समय जानिए। तेरह सौ साठ के बाद पाटनागढ़, बलांगीर। पंद्रह सौ के बाद दसपल्ला, नयागढ़। पंद्रह सौ से पंद्रह सौ तीस के भीतर बरपाली, बरगढ़। पंद्रह सौ पैंतालीस के बाद बरगढ़ जिला का कमगांव। पंद्रह सौ छप्पन के बाद संबलपुर, धमा आदि एरिया। सोलह सौ के बाद मुरा, संबलपुर। सत्रह सौ इक्यासी के बाद अम्बाभोना और सरिया, छत्तीसगढ़ एरिया। अठारह सौ साठ के बाद जुजमुरा, कोलाबिरा, हेमगिरी और देवगढ़ एरिया। अठारह सौ सतासी के बाद फुलझर, छत्तीसगढ़। उन्नीस सौ के बाद रायगढ़, छत्तीसगढ़ रेलवे लाइन का उत्तर दिशा।
अठारह सौ बासठ के बाद धर्मगढ़ कालाहांडी, अठारह सौ पैंतालीस के बाद भवानीपटना कालाहांडी, अठारह सौ सड़सठ के बाद एम रामपुर और नरला, सत्रह सौ साठ के बाद वीर महाराजपुर सोनपुर, अठारह सौ बयासी के बाद खरियार नुआपड़ा, उन्नीस सौ तीस के बाद नुआपड़ा, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद रायपुर छत्तीसगढ़, उन्नीस सौ पचपन के बाद सरगुजा और जशपुर छत्तीसगढ़। यह जो स्थानांतरण हुआ है सिर्फ बौद्ध से नहीं बल्कि उड़ीसा के भिन्न भिन्न प्रांतों से भी हुआ है। ऐसे ही भिन्न भिन्न समय में इनका स्थानांतरण होकर उड़ीसा समेत छत्तीसगढ़ और देश का अन्य भागों में फैले हुए हैं। अब समय आ चुका है कि क्यों ना सबको एक करके जाति और समाज को अधुनातन और समृद्ध बनाएं। Thanks for watching.